तो आप सब लोग को कैप सभी बढ़ी आओंगे निस रहां की बढ़े रहें तो आज के लिड़ों काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंगे मज़दार रहने वाली है करने वाले हैं और आज की इस वाली वीडियो में हम बात कर जाने में इस प्लेयर प्लेयर की कि आईडी से लेकर कर गये हैं कि इस लेकर तक लेगी आफिस वाली वीडियोपे हम किसी की आइडिया कंपेर्यजन नहीं करने वाले हैं अदरने वाली हैं अधिक स्वाली वीडियो में आपको दिखाएंगे फ्रीपाइर फ्रिटी हो चुका है से मतलब हमें कितना प्रॉफिट मिलने के बाद हमें कुछ मतलब उन से फायद अभी है या फिर फ्रीफायर चेंज करते जा रहा है और गेम बेकार पर बेकार होता जा रहा है तो जो भी आपी तक की वीडियो को लाइक नहीं करें तो लाइक कर दो करें बेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलने के लिए आगर आप इस्टाग्राम चलाते हो अब तक मुझे फॉलो निगरो तो जल्दी जाओ चांखी इस्टाग्राम फॉलो कर दो क्योंके मेरी हर रिसेंट वीडियो के आपडेट में लावत रहें लावता रहें तो फ तो यार अगर मैं फ्रीपायर का अब तक का सबसे बिगेस्ट अपडेट की बात करूं जो 2017 से लेकर के 2021 तक आया है वो है उसके ग्राफिक्स तो यार सिफ ग्राफिक्स ही एक ऐसी चीज है जो काईजर गेम को काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग एंड गाइस होवर था ओलिज यही वजा है कि हर बंदे को ग्राफिक्स अच्छी होता है इसी वाज़े से फ्रीफायर के डाउनलोड भी काफी कमते है लेकिन फ्रीफायर ने अब इतने अच्छे मतलब आपके सब्सक्राविक्स में इतना डिफरेंस लगा दिया है क्या आप जैसे आपको पता होगा आप अब जैसे उफरीफायर लेकिन एक यहार मैं अपसे बात करो दो तब आपको अप्शन हमें नहीं मिलता था समझता तो या फिर आपको यह बात बताना कि आप में से किस की बंदे को बार में पता था या फिर नहीं तो गाइस जहां तक है अगर गाइजर आपको एक काफी अल्टरा होरिजन लेवल का अगर आपको गाइजर वन टैप लेयर बनना है तो उसके लिए आपको क्या करना होता है सबसे में तो रहता है एक गाइजर काफी स्मूध चलना वाला फोन है फिर पीसी या फिर गाइज आपका कस्टम हड जो गाइजर पीसी फोन के सबसे पहले यही आता है अगर आपने अपना कस्टम हड अच्छा नहीं बना रखा है तो सच बतारों गाइस आप कभी भी वन टैप नहीं सीख पाऊगे जिसकी वजह से काफी सारे बंदों को आज भी वन टैप से खेलना नहीं आता तो में होता है कस्टम हड जो गाइजर बंदा मतलब आपके सकतो अगर अच्छा नहीं मनाएगा तो उससे वन टैप खेलना नहीं आप आएगा यार इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो गाइजर अपसे सिमिलर मतलब चेंज हो कुछ बाकि सबकुछ बस गाइजर आपने आपके सबसे में चीज जो गाइसर वन टैप के लिए सब सब्सें जरूरी होती है वो के स्विचिंग गंस की स्विचिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती है और इस पहले वो नहीं हो पाती है जैसे कि आप देख पाले होगे इसका गाइसर गंस्विच बॉक्स काफी डिफरेंट टाइप का है एंग इसमें आपको आरो मिलती थी अ पाओगे अगर आप ऐसे कस्टमर्ट में खेलने वाले जिसका गईजर स्विच बटन कुछ ऐसा है जिसमें आपको एरो चेंज करना पड़ेगा तो इसके लिए तो आपको सूप्रीम लेवल की आपके स्पीड ची होगी आपके उंगलियों में ताकि आप जल्दी-जल्दी दो दो चीज 1989 चीज़े प्रोवाइट कर रखी एक तो काईसर ड़ेमेज इंडिकेटर दो तरीकी के होते हैं अगर आप पहलेehocracy वहां घरपके उचogo items आपके इस बंदे को हैड़ रहा है और तब जाए कुछ इसलटा से नंदे करना इस नोन favour जिसमें देखने में आपको ऐसा लग रहा है जो अगई इसे बनी वाले इंक्यूबेटर जो मेरे पास भी है उसे मतलब किसी बंदे को मारते हो तो फिर एक्षट बन गया था वैसा जब आप किसी बंदे को मार रहोता है पहले तो बखवास सा इंडिकेटर था लेकिन फ्रीफ अगर मैं बात करूं आप से चार सार पहले की तब तो आपकी जीप में एक से ज्यादा बंदा भी नहीं पैट पाता था जो गईजर अब तक के सबसे ज्यादा बंदा बेठाने वाली वहीकल है एक जीप एना अपना मॉस्टर ट्रॉक यही दो है जिस पर एक साथ चार चार नहीं करता था है यह जाए जहां तक है अब यह जैसे आप मैप के बारें पता होगा अगर आप फ्री फार को प्रीप मैप के अंदर चेंज करना है तो इन जस सेकेंड्स से लिए मैप को बदल के लगथ दिता है मुश्किल से 1-2 अपडेट में चेंज अगर आप से पहले इसा नहीं हुआ करता था तो लाइफ या के क्ची साल पहले तो उसमें लाइफ स्यागे समझ पारे होगे लाइफ कंस्ट्रक्शन से मेरा मतलब है कि अगर जैसे समझो पहले अपने फ्री फायर में भांबी में सकती स्टेप नहीं थी तो यहां पर इस टाइम पर इदर कंस्ट्रक्शन हो रहता है तो उसको डैमेज परता था पूरी प्रिपेर हो जागता था तब आप उसके बात कई और कंस्ट्रक्शन चालो हो जागता तो ऐसे अपने फ्री फायर का मैप त्यार हुआ है पहले पस तीनी एरिया थी हैंगर ऑफिस एंड गईजर आइधिंक कास्टुलिस्ट वा एंड बस गईदर यह तीम जीद आपक आप मैंने को बताना आप में से कौन-कौन बंदा अब गईज़ा फ्री फायर के लिए ना नहीं पर चैनल को सबस्क्राइब कर दो काफी बंदों पुछा ता क्या वीडियो पे टापिक चाहिए अगर आप में से किसी बंदे की आईडी नो टॉप-ब लेक्शन जैसी आईडी तो आप मिने को नीचे कमेंट स्री मोझा बता सकते हो झाल झाल